आज मैं बनाने वाली हूँ चौको लावा केक और वो भी अफ़म मिकर में तो इजीली और फटाफट से बन जाएगा इसके लिए नो ओवन कुछ नहीं चाहिए हमें तो फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं बेटर बनाने के लिए मैंने आपे ले लिया है एक कप मैदा अधा कप बटर ये मेल्टेट बटर है और ये घर का बटर है आप मार्केट वाला बटर भी ले सकते हों और अब मैंने डाला है हाफ टेबल स्पून बेकिंग सोडा और फन टेबल स्पून बेकिंग पावडर फीन चॉप सॉल्ट और तीन से चार चमच पावडर शुगर औ और एक कप दूड तो एक कप हमने मैदा लिया था तो सामने एक कप हम दूड दालेंगे और लास्ट में मैंने हाफ टेबल स्पून वनिला एसेंस एड किया है क्योंकि इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाएगा और अब इसको हम अच्छे से ब्लैंड कर देंगे आप यह प्रोसेस मिक्सर जार में भी कर सकते हो हमें 5-7 मिल इसको ब्लैंड करना है तो 5-7 मिनिट में हमारे ये बैटर एकदम परफेक्ट रेड़ी हो जाएगा तो देखिए मिन्टों में हमारा बैटर बनके रेड़ी हो चुका है आप देख सकते हो कि हमें ऐसा ही बैटर चाहिए ना ज़्यादा गाड़ा और ना ज़्यादा लिक्विडी अब मैंने ले लिया है एक डाक चोकलेट बार और उसको मैं छोटे-छोटे पीसिस में कर्ट कर लूँगी आप चाहिए तो यहाँ पे कोई साभी चोकलेट ले सकत अब मैंने ले लिया एक अपम स्टैंड और इसके अंदर मैंने बैटर लगा दिया है इसको बैटर से अच्छे से ग्रीस कर लेना है और अब जो हमने बैटर बनाया था वो इसके अंदर हम डाल देंगे इसको हम पूरा नहीं बरेंगे इसको आधा खाली रखेंगे आधा ही अमें इसके अंदर बनना है और अब बीच में रखेंगे एक एक चॉकलेट का पीस अब उसको फिर से बैटर से पूरा फिल कर देना है अब उसको डग के 5-7 मिनिट इसको एक दम लो फ्लेम पे पका लेना है तो 5-7 मिनिट हो चुके हैं तो देखिए हमारे चॉकलावा केक नीचे से एक दम रेडी हो चुके हैं तो उसको हम एक तुपिक की हेल्फ से पलट देंगे और अब दूसरी साइड भी हम 5-7 मिनिट उसको अच्छे से पका लेंगे अब मैंने यहाँ पे लिया है एक चॉकलेट कमपाउंड आप कोई सा भी ले सकते हो मैंने यहाँ पे मिल्क कमपाउंड लिया है उसको हम मैं कट कर लूँगी और अब डबल बॉलर की हेल्फ से मैंने उसको मैल्ट कर लिया है इसके अंदर मैंने थोड़ा सा डार्क चॉकलेट भी एड़ किया था तो यह हमारे चॉकलावा केक एकडम रेडी हैं एकडम स्पॉंजी एंड सॉफ तो अब उसको हम सर्फ कर लेंगे तो एक तुट्पिक लेना है उसके अंदर हम एक चॉकलावा केक फसाएंगे और अब उसको जो हमने चॉकलेट मैल्ट किया रहा उसके अंदर पूरा डिप करना है और उसको एंजय करना है गर्मा करम तो यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बना था तो आप एक बार घर पे जरूर ट्राइक करना बहुत ही मजाएगा बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है और टेस्ट में बहुत ही मस्ता है तो ऐसे ही मसीदा रेसिपी के लिए आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लिज लाइक भी करना अगर आपको कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो तो जल्दी ही मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई जैशी करशना